नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. Shiromani Gurdwara Prabandhak Committee यानी कि SGPC ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा का स्वागत करते हुए दिन के नामकरण के बारे में अपनी आपत्ति व्यक्त की है। SGPC प्रमुख हरजिंदर सिंह धामी ने pm modi के फैसले की सराहना करते हुए कहा कि हम प्रधानमंत्री की भावनाओं की सराहना करते हैं, लेकिन यह सिख परंपरा के अनुसार नहीं है। सिख नेता ने कहा है कि सिख दसवें गुरु के पुत्रों के योद्धाओं के रूप में सम्मान देते हैं, जिन्हें आमतौर पर साहिबजादे कहा जाता है। उन्होंने ये भी कहा है कि उनके नाम के आगे बाबा शब्द लगाया जाता है। और धामी ने कहा कि सिख धर्म में कुछ सिद्धांतों का इतिहास और गुरबानी पर आधारित है, वहीं हर किसी को इन सिद्धांतों का सम्मान करना चाहिए। आगे SGPC के सर्वोच्च सिख मंदिर प्राधिकरण अकाल तख्त साहिब से प्रस्तावित दिन को औपचारिक मंजूरी देने की अपील करेगी। वहीं धामी ने आगे भी बहुत कुछ कहा। उनका कहना है कि सिख परंपरा, मान्यताएं और चिंताएं अभिव्यक्ति के और सिख धर्म के संबंधित किसी भी निर्णय के लिए अकाल तख्त साहिब की मंजूरी होनी चाहिए। धामी का कहना है कि फैसला भले ही गुरु साहिब के प्रकाश पर्व में लिया गया हो, लेकिन ये सिख धर्म को स्वीकार नहीं है, क्योंकि ये उसके बिल्कुल उलट है। प्रधानमंत्री ने यह भी घोषणा की है कि 9 जनवरी को श्री गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छोटे साहिबजादों की शहादत को याद करने के लिए 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में घोषित किया है। वहीं प्रधानमंत्री ने अपने ट्विटर के जरिए भी इसकी जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा था कि आज श्री गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के शुभ अवसर पर मुझे ये घोषणा करते हुए गर्व हो रहा है कि इस वर्ष से 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा और यह साहिबजादों की बहादुरी और न्याय की उनकी तलाश के प्रति उचित श्रद्धांजलि है। आपको बता दें कि वीर बाल दिवस बच्चों की बहादुरी के लिए मनाया जाता है। अब आपकी जानकारी के लिए आपको ये बता दें कि साहिबजादे कौन थे जिनके ऊपर बाल वीर दिवस मनाया जा रहा है। आपको बता दें कि बहादुरी के लिए एक श्रद्धांजलि है जो श्री गुरु गोविंद सिंह जी के दो सबसे छोटे बेटे छोटे साहिबजादे जोरावर सिंह और फतेह सिंह को समर्पित है, जिन्हें मुस्लिम बनने से इनकार करने पर सरहिंद के मुगल फौजदार ने वजीर खान ने आदेश पर जिंदा दीवार में अंदर चुनवा दिया था। उस समय जोरावर सिंह 9 वर्ष के थे तो वहीं फतेह सिंह केवल 7 वर्ष के थे।
उन्हें जिंदा दीवार में चुनवा जाने के तुरंत बाद ही उनकी दादी गुजरी की मौत हो गई थी। वहीं गुरुद्वारा श्री फतेहगढ़ साहिब उस स्थान पर खड़ा है जहां दो साहिबजादों को 12 दिसंबर सन 1705 को क्रूर हत्या कर दी गई थी। वहीं वर्तमान कैलेंडर के अनुसार 26 दिसंबर को आता है। ऐसा माना जाता है कि जब सरहिंद शहर में कोई भी उनका अंतिम संस्कार करने के लिए ज़मीन नहीं देने के लिए सहमत था, तो फिर दो दीवान टोडरमल नामक के एक अमीर हिंदू व्यापारी ने कम से कम 7,800 सोने के सिक्कों के साथ एक ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा खरीदा था और वहाँ पर प्राप्त करने के बाद उनका अंतिम संस्कार किया था। आज के लिए बस इतना ही। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।